नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं आपके साथ पूजा। एक बड़ी खबर आपके सामने निकल के आ रही है। जैसा कि राहुल गांधी ने कहा कि बेरोजगारी की जो समस्या आए दिन हमारे हमारे समाज में निकल कर सामने आ रही है, उसकी सबसे बड़ी समस्या हमारा अपना सुधार करना है, हमारे अपने अंदर जो सुधार लानी है। उनका कहना है कि भारत जोड़ो यात्रा की जो मैंने शुरुआत की है, ये सबसे पहली उसकी पहल है। इस आगे की खबर को देखने के लिए बने रहिए वीडियो में हमारे साथ। राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत और इसके पीछे की वजह का खुलासा करते हुए कहा कि देश में सभी संवाद के रास्ते बंद हो गए थे। उन्होंने कहा, पहला सवाल यह है कि मैंने 4000 किलोमीटर की यात्रा क्यों की, इसकी जरूरत क्यों पड़ी? इसका कारण यह था कि भारत में संवाद के सभी रास्ते बंद कर दिए गए थे। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी तीन दिवसीय अमेरिका की यात्रा पर हैं। यहां उन्होंने टेक्सास के डलास में यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास के छात्रों से मुलाकात की। उन्होंने इस कार्यक्रम में कई मुद्दों पर बातचीत भी की। देश की बेरोजगारी की समस्या से लेकर भगवान तक कांग्रेस सांसद ने अलग-अलग मुद्दों पर अपनी प्रतिक्रिया साझा की। इसी बीच उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा और भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने बताया कि आखिर उन्हें ये यात्रा निकालने की जरूरत क्यों पड़ी। हम आपको बता दें कि भारत में संवाद के सभी रास्ते बंद कर दिए थे, राहुल गांधी ने ऐसा भी कहा। तो उन्होंने राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत और इसके पीछे की वजह का खुलासा करते हुए कहा कि देश में सभी संवाद के रास्ते बंद हो गए थे। उन्होंने ये भी कहा, उनका पहला सवाल यह था कि मैंने 4000 किलोमीटर की यात्रा क्यों की, इसकी जरूरत मुझे क्यों पड़ी। हम आपको बता दें कि उन्होंने ये भी कहा कि उसका कारण यह था कि भारत में संवाद के सभी रास्ते बंद कर दिए गए थे। हमने संसद में बोलने की कोशिश की लेकिन उसे प्रसारित नहीं किया गया। हमने मीडिया से भी संपर्क किया लेकिन उन्होंने हमारी बात नहीं उठाई। हमने कानूनी संस्थाओं में भी दस्तावेज प्रस्तुत किए लेकिन कोई परिणाम नहीं निकला। जब हर जगह से रास्ते बंद हो गए तो यह समझ में नहीं आ रहा था कि जनता तक कैसे पहुंचा जाए। तब अचानक उन्हें यह विचार आया कि अगर मीडिया और संस्थाएं जनता से जुड़ने का माध्यम नहीं बन पा रही हैं तो सीधे जनता के पास जाना होगा। इसका सबसे बेहतर तरीका था देश भर में पैदल यात्रा करना और यही उन्होंने किया। हम आपको बता दें कि राहुल गांधी ने विपक्ष की भूमिका को लेकर भी कई बातें कही। उन्होंने कहा, सुनने बोलने से ज़्यादा जरूरी है क्योंकि सुनने से आप लोगों को बेहतर समझ पाते हैं। हर मुद्दे को उठाना जरूरी नहीं है, बल्कि उन मूलभूत मुद्दों पर ध्यान देना चाहिए जो जनता के जीवन को प्रभावित करते हैं। राहुल गांधी ने विपक्ष की जिम्मेदारियों पर कहा कि विपक्ष जनता की आवाज़ है, आपकी जिम्मेदारी होती है कि आप सोच समझकर उन मुद्दों को उठाएं जो भारत के लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। हम आपको बता दें कि उन्होंने यह भी कहा कि यह काम आपका व्यक्तिगत दृष्टिकोण से ही नहीं बल्कि उद्योगों और किसानों जैसे समूहों के नजरिए से भी कराना होता है। संसद के कामकाज का जिक्र करते हुए राहुल गांधी ने कहा, जब आप संसद पहुंचते हैं तो यह एक युद्ध क्षेत्र की तरह होता है जहां आप विचारों और शब्दों की लड़ाई लड़ते हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह सब समझदारी और संवेदनशीलता से किया जाए।
तो इस खबर में जैसा कि आपने सुना कि राहुल गांधी ने देश की बेरोजगारी की समस्या से लेकर भगवान तक की अलग-अलग प्रतिक्रिया पर उन्होंने अपना बात साझा किया। ऐसे ही तमाम खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए ek news 24। धन्यवाद।